नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश आप सभी का Study Alert पे स्वागत करता हूं। तो आप सभी को पता है पीटीटी 2023 का आपका 21 मई को एग्ज़ाम हो चुका है, ठीक है। तो आज हम आपकी shikshan abhiruchi यानी शिक्षण अभिक्षमता teaching aptitude के जो 50 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए थे वो 50 क्वेश्चन हम आपके बीच में लेकर आए हैं, ठीक है। क्वेश्चन संख्या आपके इक्यावन से लेकर सौ तक आपके shikshan abhiruchi की क्वेश्चन है, यानी teaching aptitude के क्वेश्चन है, तो उनके राइट आंसर मैं आपको बताने वाला हूं। साथ में आपको काउंट करते चलना है, एकदम सटीक आंसर की आपको मिलेगी। और अंत में आप मुझे कमेंट करके बताना आपके कितने क्वेश्चन shikshan abhiruchi में सही हुए हैं, ठीक है। तो वो बात मुझे आप अंत में कमेंट करके बताना। और ये आपका 21 मई का पेपर है। तो देखिए यहाँ पे सेक्शन बी भाग नंबर ब हमारा रहने वाला है, ठीक है। चैनल पर पहली बार विजिट करो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, जिससे हमारी न्यू वीडियो आएगी तो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और मेरी बात ध्यान से सुन लेना, Study Alert पीटीटी को कवर करता है, रिजल्ट से ले, लेकर कॉलेज अलॉटमेंट तक आपको कोई भी अपडेट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। पिछले दो सालों से 2021 और 22 में भी चैनल ने कवर किया था पीटीटी को, तो इस बार भी करेगा, तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए आज की से क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन क्या आया था आपका shikshan abhiruchi में कि मान लीजिए कि एक शिक्षक छात्रों से गृह कार्य जमा करने के लिए कहता है, छात्र आमतौर पर लिखित दस्तावेज के रूप में यहाँ पे असाइनमेंट तैयार करते हैं और शिक्षक को जमा कराते हैं। शिक्षक स्तरीय कार्य का मूल्यांकन करता है और मूल्यांकन करता है, स्तरीय कार्य में अपनी टिप्पणी सुझाव लिखता है और छात्रों को वापस से लौटाता है। इस स्थिति में संदेश कैसा दिया जाता है? इस स्थिति में संदेश कैसा दिया जाता है? तो इस स्थिति में आपका संदेश गैर मौखिक संचार दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या आया था shikshan abhiruchi में कि मौखिक संचार में संचार के माध्यम से संदेश देना चाहिए। मौखिक संचार में किस संचार के माध्यम से संदेश देना चाहिए? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? अरे इसमें आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यानी मौखिक और नेत्र संपर्क के माध्यम से देना चाहिए। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या आया था कि तकनीकी का उपयोग की तकनीकी का उपयोग छात्रों के के स्वभाव और व्यवहार को समझाने के लिए किया जाता है। हमें बताना है किस तकनीकी का प्रयोग छात्रों के व्यवहार और समझाने के लिए किया जाता है। तो इसमें आपका हो जाएगा हाव भाव का, ठीक है। अभी देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, एक हमारा Whatsapp Group है, उसने आप उसको आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करके है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर है। Whatsapp Group में क्या होगा कि अगर आपके कम नंबर बन रहे हैं फिर भी आपको कॉलेज मिल जा मिल जाएगी, क्योंकि मैं आपको टिप्स बताऊंगा, कुछ ट्रिक बताऊंगा कि कौन सी कॉलेज भरनी है, कितनी कॉलेज भरनी है, वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। और Whatsapp Group पर आपको कॉलेज अलॉटमेंट तक, रिजल्ट से लेकर कॉलेज अलॉटमेंट तक जो भी अपडेट होगी तो सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाएगी। मेरी बात ध्यान से सुन लेना, पीटीटी में क्या होता है, 350 वाले को नहीं मिलती है, दो सौ पचास वाले को मिल जाती है, ये ट्रिक होती है, ठीक है। कम नंबर वाले को भी मिल जाती है, लेकिन कुछ कारण होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, इसलिए बोल रहा हूँ एक बार ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वो ग्रुप आपको बहुत काम आएगा, ठीक है। हाँ, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, अभी के अभी ज्वाइन कर लो, ठीक है। आगे आपकी कॉलेज अलॉटमेंट तक जो भी अपडेट होगी तो आपको सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाएगी। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या है कि संचार की प्रक्रिया के दौरान बाधा, दोषपूर्ण भाव, खराब अनुवाद, अस्पष्ट शब्द और अनुपयुक्त शब्दावली का निर्माण करती है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भाषा संबंधी, ठीक है, भाषा संबंधी हो जाएगा इसके अंदर। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या आया था कि ऑक्सीजन को O2 द्वारा दर्शाया जाता है, ऑक्सीजन को O2 द्वारा दर्शाया जाता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा तथ्यात्मक ज्ञान, ठीक है, किसके द्वारा, तथ्यात्मक ज्ञान के द्वारा, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या है कि किस प्रकार का संचार एक संगठन के भीतर, छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या है कि किस प्रकार का संचार एक संगठन के भीतर व्यक्तियों और समूह को स्थापित संगठनात्मक लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए संवाद करने में सहायता करता है। तो इसमें आपका हो जाएगा संगठनात्मक संचार, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या आया था कि सीखने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य गलत है। सीखने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य गलत है। तो इसमें आपका हो जाएगा सीखना एकात्मक, ये सही है। सीखना व्यक्ति के व्यवहार और को संशोधित करता है, ये भी सही है। सीखना जीवन में चुनाव करने में मदद करता है, ये भी सही है। लेकिन सीखना व्यक्ति के समाज व्यक्ति है, सामाजिक नहीं है, ये गलत है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, उसके बाद आपका अगला प्रश्न क्या आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अध्यापन के लिए सही है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अध्यापन के लिए सही है, मैं ये बताना था, ठीक है। मैं क्या बताना था कि अध्यापन के लिए कौन सा सही वाक्य है। तो इसमें देखो आपको चार पांच ऑप्शन दे रखे थे, सॉरी पांच नहीं चार ऑप्शन दे रखे थे। एक तो था पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए गतिविधियों का संचालन करना, और ये आपका सही नहीं है। उसके बाद केवल एक व्यक्ति के विकास से संबंधित है, ये गलत है। व्यवहार को बदलने के लिए उद्देश्य से पारस पारस्परिक पारस्परिक प्रभाव का रूप है, ये भी गलत है। और उसके बाद आपका था कि सीखने का अनुकरण, मार्गदर्शन, दिशा और प्रोत्साहन है, ये आपका सही था, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, उसके बाद उनसठ नंबर प्रश्न क्या आया था कि मनोविज्ञान में जागरूकता के बारे में एक अवधारणा है। मनोविज्ञान में जागरूकता के बारे में यानी साइकोलॉजी में, तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, अरे उनसठ में आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, घटनाओं को जानने, समझने और जानने की स्थिति, ठीक है। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या आया था कि शिक्षण प्रभावी नहीं है जब, शिक्षण प्रभावी नहीं है जब, यानी आपका इसमें क्या हो जाएगा, अरे इसमें आपका हो जाएगा डी, संचार प्रभावी रूप से पारस्परिक नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था, एक बार देख लो। हाँ, अगला क्वेश्चन था कि अवस्था सत्यकर संबंधों का प्रमुख स्रोत है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निराशा। क्या है? निराशा। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था कि पारस्परिक संबंधों की प्रकृति और गुणवत्ता संस्था के किस और किस को बहुत प्रभावित करती है, किस किस को बहुत प्रभावित करती है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वातावरण और कार्य दोनों को प्रभावित करती है। ध्यान रखना भाई, वातावरण और कार्य, ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था कि किसी शिक्षण संस्थान में निर्णय लेने के लिए कौन सा पदानुक्रम शीर्ष तल दृष्टिकोण का अनुसरण करता है? तो इसमें देखो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, यानी निदेशक, प्रधानाध्यापक, प्रबंधन और अध्यापक, ये आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद आपका प्रश्न क्या आया था, एक सेकेंड, हाँ, उसके बाद आपका प्रश्न था कि अंत्य व्यक्ति व्यक्तिगत संबंधों के लिए दो महत्वपूर्ण और निर्णायक कारक कौन से हैं? दो महत्वपूर्ण और निर्णायक कारक है वो बताने थे कौन से हैं। तो इसमें आपका हो जाएगा विश्वास और सम्मान तथा ईमानदारी और निर्णय दोनों है, ठीक है। उसके बाद देखो अगला प्रश्न क्या था कि संस्था संस्थान का किस संस्थान का किस कर्मचारी सदस्यों और प्रबंधनों के बीच उचित व्यावसायिक संबंध बनाए रखने के लिए एक सेतु है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समूहक, ठीक है। उसके बाद देखो प्रश्न क्या है कि शिक्षा पर S D J S D G शिक्षा 2023 का ढांचा गुणवत्ता शिक्षा की नींव के लिए तौर तरीकों को शामिल करने पर जोर देता है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, स्टैंडर्डेबल डेवलपमेंट गोल, ठीक है, इसमें आपका बी हो जाएगा। हाँ, उसके बाद देखो आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या आया था कि शैक्षणिक लक्ष्यों और शैक्षणिक आवश्यकताओं पर केंद्रित छात्रों के साथ संबंधों को बनाए रखना की जिम्मेदारी किसकी है? तो ये जिम्मेदारी आपकी किसकी हो जाएगी? अध्यापक की हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था, हाँ एक बार देख लेना भैया आपका अगला प्रश्न क्या आया था। हाँ, अगला प्रश्न था कि निम्नलिखित में से कौन से स्वस्थ अंत्यव्यक्तिक संबंधों को बढ़ावा देने के संकेत है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, परस्पर सम्मान और साझा जिम्मेदारी तथा लक्ष्यों के लिए पारस्परिक प्रतिबद्धता दोनों, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या आया था, गुणित नंबर, कि शिक्षक न केवल व्यक्तिगत रुचि के क्षेत्रों में बल्कि पाठ्यक्रम लक्ष्यों या उद्देश्यों के लिए प्रासंगिक सभी क्षेत्रों में को बनाए रखने या प्राप्त करने के लिए जिम्मेदार है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा गुरुजी, अरे इसमें आपका बताओ कौन सा होगा, हाँ इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी शैक्षणिक ज्ञान, ठीक है। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था, सत्तर नंबर प्रश्न। सत्तर नंबर प्रश्न क्या आया था कि विशेष अध्ययन और प्रशिक्षण पर आधारित यह समिति अवधि के लिए आबादी के एक सीमित वर्ग के लिए एक निश्चित उद्देश्य के लिए कुशल सेवा मार्गदर्शन प्रदान करता है और इसे स्वतंत्र रूप से या किसी संस्थान के भीतर अभ्यास किया जा सकता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, अरे इसमें क्या हो जाएगा बताओ जल्दी से। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, अरे इसमें सी हो जाएगा, प्रशिक्षण, प्रशिक्षण, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखिए। उसके बाद इकहत्तर नंबर आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि इनमें से कौन सी व्यवसाय की विशेषता नहीं है। व्यवसाय की विशेषता आपको पता है, व्यवसाय विषय ज्ञान और विस्तारित व्यवसायिक प्रशिक्षण के ढांचों के आधिपत्य की मांग नहीं करता, ये आपकी विशेषता नहीं है, ठीक है। और बाकी की तीनों है ना, ये विशेषता है, ठीक है। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आ रहा था कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण व्यवसाय की विशेषता नहीं है। शिक्षण व्यवसाय की विशेषता कौन सी नहीं है, तो इसमें आपका डी हो जाएगा, आत्म संगठन की कमी, ठीक है, ये विशेषता नहीं है। उसके बाद देखो शिक्षक का व्यावसायिक विकास कोई घटना नहीं बल्कि यह एक प्रक्रिया है, यह प्रक्रिया प्रकृति में निरंतर नियंत्रण है, ठीक है। ये प्रकृति में क्या है, अरे नियंत्रण है, ध्यान रखना भाई, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था। उसके बाद आपका अगला प्रश्न था कि एक एक सेकेंड, हाँ अगला प्रश्न क्या आया था मुझे बताओ, एक सेकेंड, हाँ। उसके बाद आपका अगला प्रश्न था कि एक शैक्षिक स्थान में सभी विद्यार्थियों के कल्याण और विकास के प्रति प्रतिबद्धता अनिवार्य रूप से एक किस एक किसके द्वारा प्रति पर, प्रदर्शित की जाती है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी प्रधानाध्यापक के द्वारा, ठीक है। उसके बाद देखो आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या आया था, जल्दी से देखो टाइम नहीं है। पचहत्तर नंबर प्रश्न था कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन विद्यार्थियों और विद्यार्थियों के अधिगम के प्रति शिक्षक की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित नहीं करता। तो पचहत्तर नंबर क्वेश्चन में आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए हो जाएगा, यानी अध्यापक सभी विद्यार्थियों के साथ असमान रूप से अनादर के साथ व्यवहार करते हैं, ये आपका ये आपका क्या हो जाएगा, प्रदर्शित नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखो छात्रों के कल्याण और सीखने के प्रति शिक्षक की प्रतिबद्धता के माध्यम नहीं है, तो इसमें आपका हो जाएगा चिंतन में ऑप्शन नंबर डी, शक्ति बनाए रखना, ठीक है। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या था कि एस टी ई एम पाठ्यक्रम क्या है, स्वतंत्र नंबर क्वेश्चन था, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सी हो जाएगा, यानी science technology engineering and mathematics. उसके बाद आपका प्रश्न क्या आया था देख लो। उसके बाद देखो आपका अठहत्तर नंबर प्रश्न आया था।
तो उसमें क्या बोला गया था कि निर्भरता स्वतंत्रता के संदर्भ में विविधताएं महत्वपूर्ण विचार है। तो इसमें आपका हो जाएगा आयु निर्भरता स्वतंत्रता के संदर्भ में आयु विविधताएं महत्वपूर्ण विचार है, ठीक है। उसके बाद देखो आपका प्रश्न आया था क्या कि एक छात्र सामाजिक रूप से परिपक्व हो, कैसे होता है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, अरे उन्यासी में आपका बी हो जाएगा ना, उन्यासी में बी होगा ना, अरे बी होगा शायद, हाँ। एक छात्र सामाजिक रूप से परिपक्व तब हो सकता है जब उन लोगों के संपर्क में आने आना आता है जो सामाजिक रूप से परिपक्व है, ताकि उनके अनुसार अपने व्यवहार को भी उसके अनुसार बना सके, ठीक है। उसके बाद देखो अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या था कि किसकी प्रक्रिया के दौरान छात्र उस समाज की अपेक्षा अपेक्षाओं पर खरा उतरना सीखने सीखते हैं जिसमें वे रहते हैं। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सामाजिक परिपक्वता, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। उसके बाद देखो आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि किस छात्र को यह जानने में मदद करता है कि उससे वह क्या वांछनीय और अपेक्षित है, अपेक्षित है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी प्रेरणा प्रदान करना, ठीक है। उसके बाद देखो आपका प्रश्न है कि किसने प्लेवे पद्धति की शुरुआत की, तो इसमें आपका क्या हो जाएगा बयासी में, इसमें आपका हो जाएगा ए कार्डवेल कुक ने, ठीक है। उसके बाद आपका प्रश्न क्या आया था कि कौन सा कारक प्रभावित करता है कि एक माध्यमिक विद्यालय में पढ़ने वाला छात्र यह समझने की समाज यह समझे कि समाज उनसे उस उम्र में बचपन के व्यवहार की और लौटाने की उम्मीद नहीं करता। तो इसमें आपका हो जाएगा तिरासी में ऑप्शन नंबर कौन सा, डी हो जाएगा तनाव, सॉरी इसमें आपका सामाजिक परिपक्वता हो जाएगा डी, ठीक है। उसके बाद देखो आपका नेक्स्ट नंबर प्रश्न क्या आया था, नेक्स्ट नंबर प्रश्न आपका आया था चौरासी, इसमें सुमेलित करना था, तो चौरासी में आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, ठीक है। सीखने का जुनून आपका हो जाएगा स्पष्ट दिशा प्रदान करने, ये तो अच्छा इसमें है क्या, अच्छा इसमें डी हो जाएगा, ठीक है। ये इस हिसाब से आपको करना था, डी का चार है, ए का दो है, बी का तीन है, सी का एक है, ठीक है। इस हिसाब से आपको डी करना था। उस हाँ चौरासी में डी कर लेना भाई, ओएमआर में चेक कर लेना। उसके बाद देखो निम्नलिखित में से क्या नेतृत्व की अवधारणा को परिभाषित किया जाता है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रभाव, स्वैच्छिक प्रयास, लक्ष्य, उपलब्धि से। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था, यहाँ पे वापस से सुमेलित करने का था क्या। उसके बाद देखो छियासी नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि नेतृत्व में किसकी क्षमता को वास्तविक में वास्तविकता में बदला देता है, बदल देता है, वास्तविकता में बदल देता है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उत्प्रेस उत्प्रेरक की। उसके बाद देखो आपका प्रश्न क्या आया था, इसमें वापस मिलान करने का प्रश्न था, और सत्यासी में आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। डी का एक, बी का दो, बी का चार, सी का तीन, ठीक है। ये आप ओएमआर में चेक कर लेना। उसके बाद अट्ठासी नंबर देखिए गुणवत्तापूर्ण, अट्ठासी नंबर क्वेश्चन को देखिए, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए आईसीटी के उपयोग पर कब प्रकाश डाला गया या फिर किसके द्वारा प्रकाश डाला गया, बताओ भाई। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए आईसीटी के उपयोग पर किसके द्वारा प्रकाश डाला गया? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी एनसीएफ 2005 के द्वारा। किसके द्वारा प्रकाश डाला गया? एनसीएफ 2005 के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देखो। उसके बाद आपका अगला प्रश्न क्या आया था कि वापस से सुमेलित करो, तो इसमें देखो डी हो जाएगा। डी कैसे होगा? डी कैसे होगा, ध्यान देख लो भाई, डी कैसे होगा? डी का तो आपका हो जाएगा, डी का तो हो जाएगा दो, ध्यान दे लो भाई, डी का तो हो जाएगा दो, ठीक है, ए का हो जाएगा एक, बी का हो जाएगा चार और यहाँ पे सी का हो जाएगा तीन, ठीक है, इस हिसाब से आपका होगा। अगला प्रश्न देखो, उसके बाद आपका अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक प्रणाली के नेतृत्व में विचारों की विशेषता है? विचारों की विशेषता कौन सी है? तो नब्बे में आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हाँ, यानी एक तीन पाँच है। उदाहरण और प्रेरणा की नेतृत्व करें ये भी है, और सामंजस्य उत्पन्न करे जिसके बिना सहयोग असंभव ये भी सही है, और उपयोगी सुझावों को आगे बढ़ाकर समूह में योगदान दे ये भी आपका सही है। ठीक है, अब चलो इक्यानवे नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है एक बार देख लो। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है देख लो एक बार, थोड़ा सा समय लगेगा बस, अब अब कुछ ही देर में आपका जो paper solution है वो हो जाएगा। तो इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है देख लो भाई। हाँ, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नेता की दूरदर्शिता का संचार अपने सपनों को दूसरे के सामने प्रकट करना और लोगों को उनके साथ जोड़ना क्या है? तो ये आपका क्या हो जाएगा? विश्वास का प्रबंधन हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि नेतृत्व में सबसे आवश्यक कारक कौन सा है? तो नेतृत्व में सबसे आवश्यक कारक है वो कौन से हो जाएंगे आपके? नेतृत्व में सबसे आवश्यक कारक कौन से हो जाएंगे? तो बानवे में आपका डी हो जाएगा, नेता, अनुयायी, स्थिति और संचार। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, उसके बाद प्रश्न है कि शिक्षण के दौरान सीखने की प्रगति निगरानी करने वाला मूल्यांकन है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन में बताइए जल्दी से, शिक्षण के दौरान प्रगति की निगरानी करने वाला मूल्यांकन है, योगात्मक मूल्यांकन है, प्लेसमेंट मूल्यांकन है, अवृत्त मूल्यांकन है और नैदानिक मूल्यांकन है। तो तिरानवे में क्या हो जाएगा? तिरानवे में आपका डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है? कोलबर्ग के अनुसार एक शिक्षक विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों की स्थापना किसके द्वारा कर सकता है? बताओ। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था और एकदम अच्छा क्वेश्चन था कि कोलबर्ग के अनुसार एक शिक्षक विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों की स्थापना किसके द्वारा कर सकता है? तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा उनके साथ नैतिक मुद्दों पर चर्चा करके, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद देखो आपका अगला प्रश्न क्या आया था कि संचार शब्द लैटिन शब्द कम्युनिन से लिया गया है जिसका अर्थ है, बताओ भाई। संचार शब्द लैटिन, संचार शब्द लैटिन, संचार शब्द लैटिन शब्द कम्युनिस्ट से लिया गया है जिसका अर्थ क्या है? सा, सामान्य बनाने, सामान्य बनाने के लिए, साझा करने के लिए, विनियम करने के लिए, ज्ञात करने के लिए। तो इसमें आपका हो जाएगा बी, साझा करने के लिए, ठीक है, क्या है? साझा करने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है कि छात्र एक ऑडियो प्रोग्राम द्वारा भेजे गए संदेशों का कूटानुवाद कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकता है बताओ। छात्र एक ऑडियो का भेजा भेजे गए कूटानुवाद कैसे कर सकते हैं, संदेश का कूटानुवाद कैसे कर सकते हैं? तो इसमें देखो आपका ऑप्शन नंबर मुझे तो सी लग रहा है, यानी समझ के माध्यम से, ठीक है। दृश्यावलोकन के माध्यम से नहीं होगा, प्रदर्शन के माध्यम से भी नहीं होगा, व्याख्या के माध्यम से भी नहीं होगा, समझ के माध्यम से होगा। उसके बाद देखो अगला प्रश्न है कि संचार प्रक्रिया के घटक नीचे दिए गए हैं, उपयुक्त क्रम का चयन करें, उपयुक्त क्रम का चयन करें। तो सत्तानवे में आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। सबसे पहले प्रेक्षक हो जाएगा, उसके बाद प्राप्तकर्ता हो जाएगा, उसके बाद माध्यम हो जाएगा, उसके बाद शोर हो जाएगा, उसके बाद प्रतिपुष्टि हो जाएगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे मुझे तो करेक्ट लग रहा है, ठीक है, और बी आपका करेक्ट ही है। उसके बाद देखो अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अट्ठानवे नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि संचार प्रेषक द्वारा संकल्प संकल्पन और शुरू होता है, बताओ। संकल्पन और शुरू होता है विचार के विकास से, संदेश के विकास से, संदेश के संचरण से, या फिर संदेश के प्राप्त से, बताओ किसके द्वारा शुरू होता है? संचार के प्रेषक द्वारा संकल्पन शुरू होता है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संदेश के संचरण से होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, स, हाँ खाली स्थान पर बताना है हमें, खाली स्थान पर बताना है कि संचार सावधानी से संदेश की योजना बनाता है और इसे प्रभावी ढंग से पहुंचाता है ताकि छात्रों के बीच आत्म संचार का आह्वान किया जा सके। क्वेश्चन को पहले पढ़ो कि संचार सावधानी से संदेश की योजना बनाता है और इसे प्रभावी ढंग से पहुंचाता है ताकि छात्रों के बीच आत्मा आत्म संचार का आह्वान किया जा सके। तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। एक तो पहला तो कह रहा है पारस्परिक, एक कह रहा है मौखिक, एक कह रहा है गैर मौखिक, एक कह रहा है अंत्यव्यक्तिक। तो इसमें कौन सा होगा? निन्यानवे में आपका कौन सा होगा? निन्यानवे में निन्यानवे में मुझे तो ऑप्शन नंबर बी लग रहा है। कौन सा लग रहा है? बी, यानी मौखिक होगा, ठीक है, मौखिक। अगला प्रश्न देखो, अगला और लास्ट प्रश्न क्या कह रहा है आपका, अगला और लास्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि, लास्ट नंबर देख लो भाई, सौ नंबर क्वेश्चन देखो अच्छी तरीके से, सौ नंबर क्वेश्चन अच्छी तरीके से देखो। मान लीजिए कि आप एक ऑडियो कार्यक्रम का उपयोग करके एक विषय वस्तु अवधारणा पढ़ाने की खोज, पढ़ाने की योजना बना रहे हैं, फिर आपको ऑडियो प्रोग्राम के लिए आवश्यक लिपि लिखनी होगी। इसके लिए या फिर इसलिए कक्षा में दी जाने वाली सामग्री लिपि है, सामग्री किसमें है, है? एक बार पढ़ लीजिए क्वेश्चन को अच्छी तरीके से, उसके बाद आप आंसर दीजिए। कि मान लीजिए कि आप एक ऑडियो कार्यक्रम का उपयोग करके एक विषय वस्तु अवधारणा को पढ़ने की योजना बना रहे हैं, ठीक है, और फिर आपको ऑडियो प्रोग्राम के लिए आवश्यक, ऑडियो प्रोग्राम के लिए आवश्यक लिखनी होगी, आवश्यक लिपि लिखनी होगी, इसलिए कक्षा में दी जाने वाली सामग्री लिपि में है, इनकोटे इनकोडेड में है और इनकोडेड में है या फिर डिकोडेड में है या फिर दोनों इनकोडेड डेड और डिकोडेड दोनों में है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका हो जाएगा इनकोडेड और डिकोडेड दोनों में है, ठीक है। तो अभी देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, अभी देखो आपके जो 21 मई का एग्ज़ाम हुआ, ठीक है, आपके जो 21 मई का पीटीटी का एग्ज़ाम हुआ उसमें आपके शिक्षण, शिक्षण अभिक्षमता अभिरुचि, शिक्षण अभिक्षमता अभिरुचि, अभिरुचि है, ठीक है, शिक्षण अभिरुचि है। इसमें आपके 50 क्वेश्चन थे, क्वेश्चन इक्यावन से लेकर 100 थे, उसके जो आंसर है, ठीक है, उसके जो आंसर है वो मैंने एकदम अच्छे तरीके से आपके बता दी हैं पूरे 50 क्वेश्चन के। तो आप अभी मुझे कमेंट करके ये बात बताना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, 50 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, 21 हो रहे हैं, 25 हो रहे हैं, 27 हो रहे हैं, 37 हो रहे हैं, 47 हो रहे हैं या 42 हो रहे हैं, जितने भी हो रहे हैं अपनी ईमानदारी से कमेंट करके बता देना। सिर्फ जिस जो राइट है उसको ही बताना है, ऐसे नहीं है कि 2 नंबर वाला बताना है, 1 नंबर बन रहा है, वो सिर्फ राइट है वो ही बताना है। क्योंकि इस बार आपके बीएसटीसी वाला सिस्टम पीटीटी में भी लागू हो सकता है कि शिक्षण अभिरुचि यानी टीचिंग एप्टीट्यूड में जो सही है उसमें नंबर मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा, ठीक है, वो नियम लागू हो सकता है लेकिन अभी तक कन्फर्म नहीं है। अभी मेरी बात ध्यान से सुनो, अभी आप तो अब आपको कमेंट करना है कितने क्वेश्चन सही हुए, और Whatsapp Group को अभी भी ज्वाइन नहीं किया तो सबसे बड़ी गलती है, Whatsapp Group को आप ज्वाइन करो अभी के अभी, क्योंकि आगे आपकी रिजल्ट आएगा, आगे आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपकी काउंसलिंग होगी, क्या होगी, काउंसलिंग होगी, तो उसमें आपके कौन सी कॉलेज भरनी है, कितनी कॉलेज भरनी है, उसके बाद आपके अलॉटमेंट होगा, उसके बाद आपके क्या होगा, अलॉटमेंट होगा। इन सभी की जो न्यूज़ है वो आपको Whatsapp Group पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। और मैं बता रहा हूँ 275 वाले को कॉलेज मिल जाएगी, तीन सौ पाँच वाले को नहीं मिलेगी, ये बात ध्यान रख लेना भाई, इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है, कि आपको आपके भी अगर कम नंबर बन रहे हैं तो मैं आपको बताऊंगा कैसे तरीके से कॉलेज बननी है, कितनी कॉलेज बननी है। गारंटी शुदा बात है कि आपको भी कॉलेज मिल जाएगी। बस आपको ग्रुप को ज्वाइन करना है, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और यहाँ पे आपको पीटीटी संबंधित जो अपडेट है वो मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप नोटिफिकेशन बेल है ना उसको भी ऑन करना, जिससे क्या होगा कि हमारी न्यू वीडियो आएगी तो आपको सबसे पहले पता चलेगा। और देखो अभी मैं आपको बता देता हूँ, आपको एक तो सब्सक्राइब करने का काम है, सब्सक्राइब तो आपने कर दिया होगा, मुझे पूरी और आशा उम्मीद है, और ग्रुप को आपने अभी भी ज्वाइन नहीं किया जल्दी से कर लो। बने रहिए चैनल के साथ, धन्यवाद, thank you.